अज मंजूर रस्वी में कोकोनट लड्डू बन रहे हैं जो आज बच्चों की फर्माईश है में पस एक कपी नारेल का चूरा है तो मैं उसी से आपको बता रहे हूं कि कैसे बनते हैं तो मैंने गैस ओन कर दिया है उसमें वन थर्ड मैं दूर डाल रही है कोई भी दूर ले सकते हैं और उसी में मैं 4 टीबल स्पून मतलब आप शक्कर अपने हिसाब से ले सकते हैं अगर आप चमच से ना पिलने तो मैं आपको बताती हूं एक दू मैं तीन डालती हूं पहले क्योंकि मेरे पास होम में मावा भी बना पड़ा है मैं वो भी डालने वाली हूं अगर आपके पास मावा नहीं भी है तो भी बिना मावे के भी बना सकते हैं अगर मावा है तो आप इसमें दो टीबल स्पून भरके एक कप में आप डालीए जब तक शक्कर मैल्ट नहीं हो जाए जब तक आप चलाते रहें इसमें कोई तार नहीं बनानी है सिर्क मैल्ट करना है शुगर को दूद और शुगर मैल्ट हो गई है अब इसमें में एक बड़ा चम्मच वन एंड हाफ चम्मच मावा डाल रही हूं जो हूममेट है अगर आपको बजार का मीले तो आप दो चम्मच टेबल स्पून भरके डाल सकते हैं यह मेरा दो टेबल स्पून के बराबर है अब इसको मैं को इसको मेल्ट करना है मावा थोड़ा मिक्स हो गया है अब इसमें मैं एक छोटा चम्मच टी स्पून गी डालोगे इसमें बहुत अच्छा लगता है गी अब इस टाइम आप इलाइची डाल सकते हों कोकुनेट का एक अलग फ्लेवर होता है अगर आप इलाइची नहीं भी डालें तो भी चलेगा अगर डालना है तो दो तीन इलाइची को पाउडर करके डाल देजिए अब इसमें मैं कोकुनेट पाउडर डाल रही है जो की एक कप है आपके पास फ्रेश कोकुनेट हो उससे भी बना सकते हैं उसको ड्राउन पाट लिकालके उसको मिक्सी में प्लीस लो ब्यूकुल पाउडर फॉर्म में कर देजिए और उसके बाद आप बना सकते हैं यह जल्दी से घट होने लगता है जब तक यह एक डव फॉर्म में ना हो जाए कड़ाई छोड़ने लगे तो इसका मतलब हो रेडी हो गया है देखिए उसने कड़ई छोड़ दी है नारेल की फुश्वो आ रही है अब मैं गैस बंद कर रही है कि एक कोकोनेट लड़ू रेडी हो गया है जो देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं आप इसको पिस्ता से भी डेकोरेट कर सकते हो मैं पस कुलाब के पैटल्स से तो मैंने उससे डेकोरेट किया है यह विदिन फाइफ मिनट्स में यह मिठाई बन जाती है यह जादा ले लीजिए उसको थोड़ा सुखा लीजिए फिर शुगर और पाउडर डालके कोकनट पाउडर डालके आप बना सकते हैं अगर मावा है भार से मिल रहा है तो तू टेबल स्पून ही मावा डलता है विदिन फाइब मिनट्स में यह इतने बहतरीन लड़ू बने है आप खाएंगे तो मज़ा आजाएगा अब आप बनाई और हमें बताई कैसे लगे आपको